आज हम बात करने वाले हैं कि आप jpsc और jssc जैसे एग्जाम को कैसे क्रैक कर सकते हैं, इसका सही तरीका क्या होगा। बहुत लोगों के मन में ये कंफ्यूजन रहता है कि क्या हम वीडियो के माध्यम से jpsc और jssc जैसे एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं या इसके लिए हमें कोई बुक लेना पड़ेगा। आजकल यूट्यूब पे हज़ारों चैनल हैं, सारे चैनल वाले लगभग ये दावा करते हैं कि हम आपको वीडियो के माध्यम से एग्ज़ाम क्रैक करवाएंगे। बहुत ऐसे आजकल ऐप आ गए हैं, वो ये बतलाते हैं कि हम आपको वीडियो देंगे, उस वीडियो के माध्यम से आप jpsc और jssc जैसे एग्ज़ाम को क्रैक कर पाएंगे। तो ये कहाँ तक सत्य है हम आपको अभी बताएंगे। ये सुनने के लिए ही ठीक है, लेकिन अगर वास्तविकता देखा जाए कि वीडियो के माध्यम से कोई भी रिजल्ट को क्लियर किया जाए तो ये मुश्किल है। अगर आप वीडियो के देख, वीडियो देखने के शौकीन हैं, आपको लगता है कि कोई भी चैनल का वीडियो देख करके हमें संतुष्टि मिलती है या मेरा कॉन्सेप्ट क्लियर होता है, वहाँ से हमें ज्ञान की प्राप्ति होती है जो हमें बुक में नहीं समझ आती। अगर आप यूट्यूब का सहारा लेते हैं तो यूट्यूब वीडियो को आप ज़रूर देखें, लेकिन दिन में एक दो घंटा देखें, दो घंटा देखें, अगर आपको वहाँ से फ़ायदा हो रहा है तो। ऐसे मैं भी आपको यूट्यूब पे पढ़ाता हूँ, लेकिन मैं ये आपको सलाह नहीं दूंगा कि हमेशा आप यूट्यूब के वीडियो के सहारे रहें। आप मार्केट में जाएं, अगर आप jpsc, jssc जैसे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो jpsc और jssc को ध्यान में रखते हुए आपके मार्केट में बहुत ऐसे किताब हैं। आप पहले सारे किताब को कंपेयर करें, उसके बाद वहाँ से एक किताब को सेलेक्ट करें जो आपके अनुकूल हो, जिस, जिस किताब की भाषा आपको समझ आती हो उस किताब को आप अपने घर लाएं और उस किताब को एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार, चार बार पढ़ते रहें जब तक कि आपको समझ नहीं आ जाए। फिर आप किताब को पढ़ें, फिर एक एक दो घंटा जो आप यूट्यूब वीडियो को देखते हैं जो आपको कॉन्सेप्ट क्लियर करते हो, सारे चैनल की वीडियो को आप ना देखें, वही चैनल की वीडियो को देखें जो आपके कॉन्सेप्ट क्लियर करते हों। ध्यान दीजिएगा, अगर आपको लगता है कि ये वीडियो मेरे लिए उपयोगी है तो उस वीडियो के जो कुछ, कुछ कॉन्सेप्ट हैं जो आपको समझ नहीं आते किताब से, वे वीडियो में बताए गए कॉन्सेप्ट को अपने नोटबुक में नोट कर लें। फिर अपने आप अगर आप बुक को रीड करते हैं उस टाइम उस कॉन्सेप्ट को वहाँ अप्लाई करें, आपको चीज़ें समझ आ जाएगी। लेकिन ये कहना गलत होगा कि आप सिर्फ वीडियो के माध्यम से jpsc और jssc जैसे एग्जाम को क्रैक कर पाएंगे। अगर आप बुक को लगातार पढ़ लेते हैं, उसमें निरंतर आप अपनी पढ़ाई बनाए रखते हैं, उसके बाद आपके अंदर एक अलग कॉन्फिडेंस आएगा। इसके लिए आपको एक बुक की ज़रूरत पड़ेगी। आप बुक को पढ़ें। अगर आपको लग रहा है कि आप एक बुक को ख़त्म कर लिए हैं फिर भी कुछ कमी है तो मार्केट में दूसरा भी बुक अवेलेबल है, उस दो बुक को पढ़ें। लेकिन आप यूट्यूब वीडियो को, यूट्यूब वीडियो पे ज़्यादा ध्यान ना दें।
फिर आपके मार्केट में अवेलेबल हैं क्वेश्चन बैंक, उनको आप सॉल्व करना स्टार्ट करें ताकि आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस आ जाए। अगर आप बुक को पढ़ते हैं तो आपके अंदर एक अलग कॉन्फिडेंस आएगा और आप एग्जाम में अच्छे कर पाएंगे। फिर जा कर के आपकी शानदार रिजल्ट आएगी। या आप एक विशेष बुक को पढ़ें जो आपके अनुकूल हो, जो किताब में लिखी गई भाषा को आप अच्छे ढंग से समझ पा रहे हो। वहाँ कोई भी किताब को पढ़ने से आपकी कम्युनिकेशन स्किल बढ़ेगी, आपकी जानकारी में बढ़ोतरी होगी। आप वीडियो के भरोसे सिर्फ ना रहें, यही सत्य है। क्योंकि आप अगर देखे होंगे, आपके कोई जानकार में होंगे, उनसे अगर आप राय लेना चाहें तो आप ये भी ले सकते हैं कि उनकी तैयारी कैसी थी। उनमें से आप ज़रूर पाएंगे कि उनकी जो तैयारी थी उसमें से किताब का एक अपना महत्वपूर्ण रोल रहा था। तो आप इस चीज़ों को ध्यान रखें कि सिर्फ आप वीडियो पे डिपेंड ना रहें। लोग कितनों ही क्यों ना दावा करते हों, लेकिन सिर्फ उनके दावा पे आप ना भरोसा करें, आप बुक पे ही भरोसा करें जो आपको सही मार्ग दिखा सकती है, आपके अंदर एक अलग कॉन्फिडेंस दे सकती है। उम्मीद करते हैं ये चीज़ें के बारे में आप समझ पाए होंगे कि हम क्या कहना चाह रहे हैं। अब बहुत लोगों के मन में ये प्रश्न आता है कि हम दो चार दिन पढ़ते हैं उसके बाद नहीं पढ़ते हैं, मोटिवेशनल नहीं मिलता है, तो हम ये चीज़ों को कहाँ से लाएं। देखिए, आप एक अभी इतने बड़े हो गए हैं कि आप अपनी जिम्मेदारी को संभाल सकते हैं, मोटिवेशनल की ज़रूरत आपको नहीं है। आप अपने घर की स्थितियाँ परिस्थितियाँ को देखिए, अच्छे काम करने की कोशिश कीजिए। अगर आप आज पढ़ाई करते हैं, आप एक अच्छी रास्ता पे चलते हैं, आपको मुकाम मिलती है, तो आने वाली पीढ़ी को आप वही सलाह देंगे। और अगर आप किसी भी आने वाली पीढ़ी को आर्थिक रूप से मदद कर पाते हैं या उनको आप, आप आपके अंदर जो शिक्षा है उसे दे पाते हैं, तो ये आपके लिए गर्व की बात होगी। तो ये बात हुई मोटिवेशनल की। तो ये अपने घर की स्थिति परिस्थिति को देखिए, जब तक कि आप नहीं पढ़िएगा तब तक कोई चांस नहीं है कि आपके घर की स्थिति परिस्थिति को संभाला जा सके। तो आप आपके घर की स्थिति और परिस्थिति को देखते हुए उनको बेहतर बनाने के लिए आप प्रयास करते रहिए, आप पढ़ाई करते रहिए, वही आपके लिए मोटिवेशनल है। आप एक जिम्मेदार व्यक्ति के योग्य हैं, आपको कोई मोटिवेशनल की ज़रूरत नहीं है। आप कोई मोटिवेशनल स्पीकर को सुनते हैं तो आपके अंदर दो, दो दिन चार दिन असर रहेगा, लेकिन अगर आप घर और गांव की परिस्थितियां और स्थितियां को देखते हैं तो ये मोटिवेशनल हमेशा बनी रहेगी और आपको काम करने में एक जुनून आएगी, एक जोश आएगी, फिर आप अच्छे कर पाएंगे। उम्मीद करते हैं ये चीज़ें आपको समझ आई होगी, हम मैं क्या कहना चाह रहा हूँ और आपकी तैयारी कैसे बेहतर हो सकती है, तो चीज़ों को आप समझ पाए होंगे। अगर फिर भी किसी तरह की डाउट या किसी परेशानी आपके मन में आ जाती है, आप कोई राय लेना चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, हम आपकी सहायता करेंगे। धन्यवाद।